अब आज अमें गेम खेलेंगे अब आज जो गेम का नाम क्या है क्रॉस मी आउट अब देखो करना क्या है हमने इसमें आपको मुझे बताने है इसमें बताने है और हम उनको 9 बॉक्स में बढ़ेंगे उससे जदा में भी बढ़ सकते हैं तो हम कितने बॉक्स में भरते हैं चलो बताओ नइन संख्याई बताओ मुझे कितनी 38, 48, 49, 38, 39, 37, 36, 36, 39, 29, very good, 15, 15, 15 तो होई नहीं सकती, 20 से कम नहीं हो सकती, 20 से ज्यादा हो सकती है, और 50 से कम हो सकती है, 28 हो सकती है, 31, very good, होगे, तो हमने कितनी संख्याई लिख लीगे, 9 संख्याई, ठीके, अब हमको करना क्या है, सब बच्चों को अपनी अपनी नोटबुक में ये सारी संख्याई अपने मन से सोचके लिखनी है, अब उसके बाद मैं तुमको दूँगा क्या, 9 questions दूँगा, 9 sums से दूँगा, वो काई के होंगे, जोड के, अब तुमने ये देखना है कि जो भी सवाल मैं तुम्हें दूँगा, वो जोड जैसे कि हम एक example से सीखते हैं, ठीके, माना मैंने तुम्हें दिया ये, मैंने तुम्हें बोला कि आप जोडो 41 में 3, ठीके, 41 में 3 जोडो, कितना फोर जीरो, आप देखो, यह 44 में कहीं आ रहा है, अगर मेरे 9 सवालों में से अगर एक सवाल ये है, तो इसका मतलब जिस बिए बच्चे ने 44 लेका होगा, उसका तो कट जाएगा और जिसने नहीं लेका होगा उसका नहीं कटेगा, तो उन 9 सवालों को करने के बार, जिस ब चलो यह बताओ 16 और 13 को जोड के बताओ 16 और 13 नाइन और वान वन तू अब देखो 29 में कहीं आ रहा है अब जिस भी बच्चे की कॉपी में 29 लिखा हुगा उसका क्या हो जाएगा यह गटार प्रॉस हो जाएगा ठीके जिस बच्चे का नहीं लिखा हो उसका क्रॉस नहीं यहाँ पर आपने जो नंबर सिखे थे इस इताने इस इताने क्या नंबर सिखे हैं यह पड़ो पिटे हम पूंटीफॉर 2949 है कर लुटीफॉर में 49 फॉनटीफेटू टवर्टीटू ट्वन्ट्यइट और अब बताओ इसमें से कितने कड़ते हैं त्रुफोई अब देखो अब अब देखते हम शिवानि शिवानी ने देखो शिवानि के कोई सी भी नहीं कटें हैं और तो कौन गेम जीत गया बताओ इसी ता क्या होगी है गेम जीत गई है विनेट ओके